Ajay Devgn की पहली फिल्म Phool Aur Kaante ने पहले दिन box office पर 0.10 crore की शानदार कमाई की। उनकी हालिया horror film Shaitaan के पहले दिन 10 टू 12 crore कमाने की उम्मीद है, जो कि अजय की पहली फिल्म से 11,99,900% अधिक है। हालांकि Shaitaan को एक कठिन कार्य का सामना कराना पड़ रहा है, जिसे Phool Aur Kaante की सफलता के बराबर 732 crore की आवश्यकता है, जिसने अपने जीवनकाल में 6.10 crore जमा की, जो कि इसके शुरुआती दिन से लगभग 61 गुना अधिक है। 1991 की action film Phool Aur Kaante superhit रही और साल की चौथी सबसे ज्यादा कमाई कराने वाली फिल्म बन गई। 2.50 crore के बजट में बनी इस फिल्म से 144% का अच्छा खासा मुनाफा हुआ। जैसा कि Shaitaan ने सफलता का लक्ष्य रखा है, यह देखना बाकी है कि क्या यह 2024 की शीर्ष कमाई वाली फिल्मों में स्थान सुरक्षित कर पाती है। Ajay Devgn की पहली फिल्म से लेकर वर्तमान तक की यात्रा उनकी अद्वितीय सफलता से मेल खाने में अनेकी नवीनतम पेशकश के सामने आने वाली चुनौतियों पर प्रकाश डालती है। पहली blockbuster.